अपने 2023 के बारे में जानने के लिए आज ही डाउनलोड करें astroyogi. पहला कंसल्टेशन बिल्कुल फ्री।
ओम सूर्य देवाय नमः। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का astroyogi के हिंदी यूट्यूब चैनल पर। बिजनेस में आज होगा कितना प्रॉफिट, हेल्थ के लिए कैसा रहेगा आज का दिन, क्या आपको मिलेगी अपनी मनचाही नौकरी या होगी आपके अपने पार्टनर से मुलाकात। ऐसे हर सवाल का जवाब जानने के लिए डाउनलोड करें astroyogi ऐप को और कंसल्ट करें अपने फेवरेट एस्ट्रोलॉजर से, वो भी बिल्कुल 100% प्राइवेसी के साथ। अब जानते हैं 19 मार्च 2023 दिन रविवार का आज का पंचांग। विक्रम संवत दो हज़ार उनासी, शक संवत 1944 और हिंदू पंचांग के अनुसार मास चैत्र है। पक्ष कृष्ण पक्ष और ऋतु वसंत ऋतु है। आज द्वादशी तिथि सुबह आठ बजकर सात मिनट तक रहेगी। इसके बाद त्रयोदशी तिथि सुबह चार बजकर पचपन मिनट तक रहेगी। फिर चतुर्दशी तिथि लग जाएगी। नक्षत्र आज धनिष्ठा नक्षत्र रात दस बजकर चार मिनट तक रहेगा। इसके बाद शतभिषा नक्षत्र लग जाएगा। आज बनने वाला योग सिद्ध रात आठ बजकर सात मिनट तक रहेगा। इसके बाद साध्य योग लग जाएगा। आज चंद्रमा मकर राशि में सुबह ग्यारह बजकर सत्रह मिनट तक गोचर करेंगे। इसके बाद कुंभ राशि में गोचर करेंगे। इस समय सूर्य मीन राशि में गोचर करेंगे। अगर सूर्योदय की बात करें तो आज सूर्योदय सुबह छह बजकर सत्ताईस मिनट पर होगा। सूर्यास्त शाम छह बजकर इकतीस मिनट तक होगा। आज चंद्रोदय सुबह पाँच बजकर अट्ठावन मिनट पर होगा। चलिए इसके बाद जान लेते हैं आज के शुभ मुहूर्त के बारे में। तो आज अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर पाँच मिनट से बारह बजकर तिरपन मिनट तक है। अब बात कर लेते हैं राहु काल की, जिस समय किसी भी शुभ कार्य को करना वर्जित माना गया है। और आज राहु काल सुबह पाँच बजकर एक मिनट से शुरू होकर शाम छह बजकर इकतीस मिनट तक रहेगा। आज प्रदोष व्रत है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं आज के राशिफल की। सबसे पहले शुरुआत करेंगे मेष राशि से। मेष राशि के जातक आज एनर्जी के साथ काम कर सकते हैं। कुंभ राशि में चंद्रमा के गोचर के कारण कठिन समय में भी आपको अवसर मिल सकते हैं, जो एक बड़ा फायदा हो सकता है। आपका कभी न हार मानने वाला रवैया आपको जीवन के हर पल में नई ऊंचाइयों पर ले जाएगा। यह उन समस्याओं से निपटने का एक अच्छा समय है जिन्हें आपने पहले टाल दिया था। लव लाइफ की बात करें तो आज आप बहुत एक्साइटेड फील करेंगे। आपका दिमाग आज अपनी जिम्मेदारियों से दूर भाग सकता है। अपने प्यार का साथ पाने को आप बेताब हैं। अगर आप अकेले हैं तो आज का दिन खास होगा। करियर में आज अपनी कंपनी के बाहर कोई नया व्यक्ति आपसे बिजनेस को ठीक कर सकता है। करियर में आज आपकी कंपनी के बाहर का कोई व्यक्ति आपके बिजनेस को ठीक कर सकता है। हालांकि पहले आपको उसे इस सलाह की उम्मीद भी नहीं थी।
आपने ये कभी भी नहीं सोचा था कि आपको इतनी अच्छी सलाह इतनी आसानी से मिल सकती है। फाइनेंस में देखिए तो कोई बड़ा फैसला लेने से पहले दो बार सोचें। किसी बड़े बुजुर्ग की सलाह बड़े काम की होगी। यदि कोई बड़ी योजना शुरू करने की सोच रहे हैं तो थोड़ा रुक जाइए। आप अपनी फाइनेंशियल टारगेट को पा लेंगे। पॉजिटिव एनर्जी के साथ काम कर सकते हैं। हेल्थ में आपको किसी भी तेज़ चीज़ से चोट लग सकती है। शाम चार से शाम पाँच बजे के बीच का समय आपके लिए लकी होगा। सफ़ेद आज आपका लकी कलर है। वृषभ राशि। वृषभ राशि के जातक कुंभ राशि में चंद्रमा के गोचर के कारण आज का दिन खुशियाँ लेकर आएगा। पिछले कुछ दिनों से आप जो मेहनत कर रहे हैं उससे ब्रेक लें। आप अपने बिजी शेड्यूल से टाइम निकाल सकते हैं। आपका सारा टेंशन दूर हो जाएगा। लव लाइफ की बात करें तो आज आप पार्टनर से बात कर सकते हैं। इस मौके का लाभ उठाएं। करियर में अगर आपको कोई परेशानी है तो दुनिया से छिपाने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप विद्यार्थी हैं तो आपको आपकी पढ़ाई को लेकर थोड़ी दिक्कत हो सकती है। अगर आप नौकरी करते हैं तो अपनी समस्याओं के बारे में आपको अपने बॉस से बात करनी चाहिए। फाइनेंस में अपनी माली हालत फिर से ठीक करने के लिए किसी समझदार से सलाह लें। हेल्थ में आज आपको पानी से बचकर रहना चाहिए। सुबह 10 बजे से साढ़े ग्यारह के बीच का समय आपके लिए महत्वपूर्ण रहेगा। डार्क ग्रीन कलर आज आपका लकी कलर है। मिथुन राशि। मिथुन राशि के जातक कुंभ राशि में चंद्रमा के गोचर के कारण कामकाजी लोगों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। काम पर नए अवसर मिलेंगे और आप अपने कामों को अच्छे से कर सकते हैं। आपके हार्ड वर्क का रिजल्ट आपको ज़रूर मिलेगा। आपके बेहतर, आपको बेहतर विकल्प भी मिल सकते हैं। कोई भी निर्णय लेने से पहले सोचें, चिंता ना करें। लव लाइफ की बात करें तो आज अगर आप अपने पार्टनर का चुनाव को लेकर माता-पिता को मनाने में लगे हैं तो आपको अपनी बात से उन्हें खुश करने में सफलता मिल सकती है। करियर में आपको किसी की सलाह लेनी चाहिए। अगर आप विद्यार्थी हैं और अपने स्कूल को लेकर उलझन में हैं तो किसी से बात कर सकते हैं। फाइनेंस में जो लोग घर खरीदना चाहते हैं उनके लिए आज का दिन भाग्यशाली है। आज बिना किसी भागदौड़ के मनचाहा घर मिल जाएगा। हेल्थ में आज आपको सड़क पर बेहद सावधानी बरतने की ज़रूरत है। astroyogi ज्योतिषी के अनुसार सुबह साढ़े ग्यारह से एक बजे के बीच का समय आपके लिए महत्वपूर्ण रहेगा। आज नीला आपका लकी कलर है। कर्क राशि। कर्क राशि के जातक कुंभ राशि में चंद्रमा के गोचर के कारण आप एनर्जेटिक और स्ट्रांग फील करेंगे। आज आप creativity से काम कर सकते हैं। आपको अपनी फीलिंग्स एक्सप्रेस करनी चाहिए। आप शांत महसूस करेंगे। आज का दिन आपके लिए अच्छा होगा। लव लाइफ की बात करें तो पिछले दिनों में आपसी अनबन को आप दूर कर लेंगे।
करियर में आज टेंशन है तो किसी की सलाह ज़रूर लीजिएगा। आप बेकार की लड़ाई झगड़ा ना करें, यह आपको थोड़ा परेशान कर सकता है। अपना मन शांत रखें। फाइनेंस में यदि आप अपने और अपने परिवार के लिए नया घर खरीदने की सोच रहे हैं तो आज आपको मनचाही जगह मिल सकती है। हेल्थ में बेहद सावधानी से रोड पर चलें और तेज़ रफ्तार से बचें। आज आपको ज़्यादा सतर्क रहने की ज़रूरत है। शाम चार से साढ़े पाँच के बीच का समय आपके लिए शुभ रहेगा। आज के दिन लाल कपड़े पहनना आपके लिए शुभ रहेगा। सिंह राशि। सिंह राशि के जातक कुंभ राशि में चंद्रमा के गोचर के कारण आज आप किसी बात को लेकर थोड़ा चिंतित हो सकते हैं। कुछ चीज़ें हो सकती हैं जो आपको परेशान कर सकती हैं। अपने दोस्तों के साथ आप रह सकते हैं। परेशानी हो तो आसानी से हल निकल जाएगा। लव लाइफ की बात करें तो अगर आप अकेले हैं तो आज आपको कोई प्रपोज कर सकता है। आज का दिन आपके लिए अच्छा होगा। करियर में आज आप अपने गुस्से पर काबू रखें। आप ऑफिस में सक्सेस पा लेंगे, अपने टारगेट को अचीव कर लेंगे। आज आप छोटे मोटे मुद्दों को छोड़कर अपने टारगेट पर ध्यान दें। फाइनेंस में घर या गाड़ी में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। आगे बढ़े, आपको लगेगा कि आपने अच्छा फैसला लिया है। हेल्थ में आज का दिन सेहत के अनुसार काफ़ी अच्छा रहेगा। आज आप अपने सभी कामों को अच्छे से करेंगे। आपको बेहद सावधानी से सचेत होकर अपने काम करने होंगे। सौभाग्य को आकर्षित करने के लिए बैंगनी रंग में कुछ पहने। सुबह 11 बजे से दोपहर 1 बजे के बीच का समय आप कुछ भी महत्वपूर्ण कार्य कर सकते हैं। कन्या राशि। कन्या राशि के जातक कुंभ राशि में चंद्रमा के गोचर के कारण आपको सक्सेस मिलेगी। आप इस समय अपनी पॉपुलैरिटी को पालेंगे। इसी के साथ आप जो कुछ भी करते हैं वह गलत नहीं होगा। आपको आगे बढ़ने में भी मदद मिलेगी। जिस तरह से आप अभी काम कर रहे हैं उसी तरह से आप इसे जारी रखें। लव लाइफ की बात करें तो पार्टनर के बारे में आज आप सोच सकते हैं। अगर आप अपने रिश्ते को मजबूत बनाना चाहते हैं तो आज का दिन गंभीरतापूर्वक निर्णय लेने का है। आप जिन्हें चाहते हैं उनके लिए कोई खास डिसीजन ले सकते हैं। करियर में आज आप किसी अच्छे प्रोफेशनल से मिल सकते हैं जो आपको प्रोत्साहित करेगा, आपको सफलता की राह पर आगे बढ़ाएगा। फाइनेंस में अपने आर्थिक हालात से निपटने के लिए आपको आज किसी आर्थिक सलाहकार की ज़रूरत पड़ेगी। सोच समझकर काम करें। हेल्थ में आज आपको चोटों से सावधान रहना होगा। आपको लक के लिए नीले रंग के कपड़े पहनने चाहिए। दोपहर दो पंद्रह से तीन बजे के बीच का समय आपके लिए अच्छा होगा।
तुला राशि। तुला राशि के जातक कुंभ राशि में चंद्रमा के गोचर के कारण आप अपनी सेल्फ कॉन्फिडेंस से ग्रोथ पाएंगे। आप अपने आसपास के लोगों को प्रेरित कर सकते हैं। ऑफिस में फाइनेंशियली ग्रोथ भी आपको मिल सकती है। आपकी सक्सेस से कुछ लोग परेशान भी हो सकते हैं। लव लाइफ की बात करें तो आज आप अपने परिवार को अपने पर्सनल मामलों में दखल ना देने दें। जितना हो सके बहस से बचने की कोशिश करें। करियर में अपने नज़दीकी लोगों से बेकार की बहस में ना पड़ें। इस समय छोटे छोटे झगड़ों की आशंका है। जो भी बोले सोच समझ कर ही बोले। फाइनेंस में आप कोई बड़ा निर्णय ले सकते हैं। आप आर्थिक सलाहकार से बात कर सकते हैं। आप शेयर मार्केट में पैसे लगाने की सोच रहे हैं तो काम को शुरू करने के लिए अच्छा दिन है। यदि आप आज कहीं यात्रा पर निकलने की सोच रहे हैं तो हो सकता है आप उसे रोक दें। हेल्थ में आपको अपना ध्यान रखना होगा। पीला आज आपका लकी कलर है। दोपहर एक पंद्रह से दो बजे के बीच का समय आपके लिए लकी होगा। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के जातक कुंभ राशि में चंद्रमा के गोचर के कारण एनर्जेटिक फील कर सकते हैं। आपकी किस्मत चमक सकती है। आप अपने कामों में सक्सेस पाएंगे। परिवार के साथ रह सकते हैं। आज का दिन अपने परिवार और दोस्तों के साथ समय बिताने का बहुत ही अच्छा दिन है। लव लाइफ की बात करें तो आप अपने पार्टनर की हाँ सुनकर आज आप बहुत खुश होंगे। आपको अपना ध्यान रखना होगा। अगर आपके परिवार वालों ने नया पार्टनर खोजा है तो उनके चुनाव से भी आप खुश रहेंगे। करियर में आज ऑफिस में अच्छा टाइम मिलेगा। आप अपने काम से अपने बॉस को और ग्राहकों को खुश कर देंगे। किसी को भी शिकायत का कोई मौका ना दें। फाइनेंस में आज आपको सलाहकारों से सतर्क रहना होगा। हेल्थ में आप अपने घर से ज़्यादा दूर निकल जाएं। आज के लिए रेड वाइन आपके लिए शुभ रहेगा। सुबह दस पैंतालीस से ग्यारह चालीस के बीच का समय आपके लिए शुभ रहेगा। धनु राशि। धनु राशि के जातक कुंभ राशि में चंद्रमा के गोचर के कारण आपके जीवन में कई कठिनाइयां आ सकती हैं। चीज़ों को सही तरीके से रखने की ज़रूरत है। परेशान होने की कोई बात नहीं। परेशान होने से किसी बात का हल नहीं मिलेगा। लव लाइफ की बात करें तो अगर आपकी सगाई हो चुकी है तो आज आप इस बात को जानकर खुश होंगे कि आपकी शादी की तैयारी अब शुरू हो जाएगी। अड़चने बड़े आराम से निपट जाएंगी। करियर में परेशानी में भी शांत रहने की कोशिश करें तो आपको लाभ होगा। पॉजिटिव एनर्जी के साथ आप अपनी सभी परेशानियों को हल कर सकेंगे। फाइनेंस में अगर आप कोई गाड़ी खरीदना चाहते हैं तो आज उसका चुनाव आप कर लेंगे। आज आप गाड़ी नहीं लेना चाह रहे हैं तो कम से कम आज तो शोरूम जाना शुरू ही कर दीजिए। हेल्थ में अनचाहा टेंशन आप कम कर सकते हैं। ज़्यादा तनाव से आप बीमार पड़ सकते हैं। आपका स्वास्थ्य सुधरेगा। गहरा हरा आज के लिए आपका लकी कलर है। तीन से चार बजे के बीच का समय आपके लिए अच्छा रहेगा।
मकर राशि। मकर राशि के जातक कुंभ राशि में चंद्रमा के गोचर के कारण आप सेल्फ कॉन्फिडेंस के साथ काम कर सकते हैं। आपकी बुद्धि तेज होगी, काम करने के कई मौके आपको मिलेंगे। लव लाइफ की बात करें तो आज आप एंजॉय कर सकते हैं। ध्यान रखना है कि आप अपने बिजनेस को लेकर बेकार की बहस में ना पड़ें। यह बहस लड़ाई में भी बदल सकती है। आप शांति से आगे बढ़ें, धैर्य से सुलझाना चाहिए। फाइनेंस में आप सही प्लानिंग के साथ अच्छा काम कर लेंगे। आज आप नई योजनाओं पर काम कर लेंगे। इन योजनाओं पर काम करते रहें, आपकी स्थिति सुदृढ़ हो जाएगी। नौकरी का दिन आपके लिए लकी होगा। हेल्थ में आज आपको पानी से बचकर रहना होगा। शाम चार से पाँच बजे के बीच का समय आपके लिए लकी है। नीला आज के लिए आपका लकी कलर है। कुंभ राशि। कुंभ राशि के जातक आप खुद को निराश और टेंशन में पा सकते हैं। आपको काम का अच्छा रिजल्ट मिलेगा, आपको कोई परिणाम नहीं मिलेगा। आप टेंशन में हो सकते हैं। आपको अपनी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना होगा। खर्चे बढ़ सकते हैं तो इसके लिए तैयार रहें। धैर्य बनाए रखें, टेंशन फ्री होकर काम करें। लव लाइफ की बात करें तो आपको अपने पार्टनर के साथ रिश्तों में अधिक खुलकर बात करनी होगी। आपकी लव लाइफ अच्छी रहेगी। करियर में आज आप इनकम को अच्छा कर सकते हैं। आप इनकी सेविंग्स कर सकते हैं, किसी नए काम को शुरू कर सकते हैं। फाइनेंस में अपने खर्चों पर कंट्रोल रखें। आप आज कुछ खर्चे कर सकते हैं। आप अपने लिए कुछ अच्छा काम करना चाहेंगे। हेल्थ में आज आपकी हेल्थ अच्छी रहेगी। चाहे तो मेडिटेशन कर सकते हैं। दोपहर साढ़े तीन से शाम पाँच बजे के बीच का समय आपके लिए लकी होगा। लाल आज आपके लिए लकी कलर है। मीन राशि। मीन राशि के जातक आज कुंभ राशि में चंद्रमा के गोचर के कारण थोड़ी टेंशन में आ सकते हैं। आप अपने आसपास अपने दोस्तों को चाहेंगे कि किसी भी परेशानी से निपटने के लिए यह समय बढ़िया हो सकता है। आप अपने सपनों की दिशा में आज काम कर सकते हैं। लव लाइफ की बात करें तो आज का दिन आपके लिए अच्छा रहेगा। आज आप अपने रिश्तों को कायम रखने के लिए कोशिश करें। आप कोई डिसीजन ले सकते हैं। करियर में आज आप अपनी नौकरी को चेंज कर सकते हैं। कोई भी निर्णय लेने से पहले अच्छे से विचार विमर्श कर सकते हैं। फाइनेंस में अगर आज आपके खर्चों पर ज़्यादा फाइनेंस में आज अगर आप खर्चों पर कंट्रोल कर सकते हैं, आप टेंशन में हो सकते हैं। हेल्थ में आज आप स्वास्थ्य को लेकर खुश रहेंगे, इससे आपको लाभ मिलेगा। आप अपनी ओर से किसी भी काम को अच्छे तरीके से कर सकते हैं। आज के लिए महत्वपूर्ण कार्य करना चाहते हैं तो दोपहर दो बजे से शाम चार बजे के बीच का समय आपके लिए शुभ रहेगा। सफ़ेद रंग के कपड़े पहनने से आज आपको बचना चाहिए। यह राशिफल चंद्रमा, ग्रह, नक्षत्र की गणना पर आधारित है।
अगर आप कुंडली, विवाह, पंचांग, शुभ मुहूर्त या राशिफल आदि से संबंधित या व्यक्तिगत परामर्श लेना चाहते हैं तो आप नीचे दिखाए गए नंबर पर, तो आप स्क्रीन पर दिखाए जा रहे number zero double nine double nine zero nine one zero nine one पर संपर्क कर सकते हैं या फिर आज ही डाउनलोड करें astroyogi app Google Play Store या आईओएस स्टोर से और पाएँ अपनी समस्या का समाधान इंडिया के बेस्ट ज्योतिष आचार्यों से।
अपने 2023 के बारे में जानने के लिए आज ही डाउनलोड करें astroyogi. पहला कंसल्टेशन बिल्कुल फ्री।